दोस्तों, चाणक्य और चंद्रगुप्त इतिहास के किसी भी कालखंड में ये नाम और इनकी कहानी भुलाई नहीं जा सकती। आज भी जब एक शिष्य का उदाहरण दिया जाता है, एक गुरु के द्वारा उसकी प्रशंसा की जाती है, तो शायद गुरु कहता होगा, वाह, मुझे मेरा चंद्रगुप्त मिल गया। और जब कभी भी शिष्य किसी एक ऐसे गुरु की खोज में निकले जो उसका पूरा जीवन सफल कर दे, उसको जिंदगी को सफलताओं से भर दे, तब शायद शिष्य के मन से भी निकलता होगा कि आज मुझे मेरे चाणक्य प्राप्त हुए। तो गुरु और शिष्य का संबंध आज भी चाणक्य और चंद्रगुप्त की संज्ञा से लोगों के सामने बताया जाता है। तो कौन थे ये चाणक्य और चंद्रगुप्त? ऐसे क्या सरकमस्टांसेस बने कि चाणक्य को चंद्रगुप्त की जरूरत पड़ी और चंद्रगुप्त को चाणक्य की जरूरत पड़ी? तो आज का लेक्चर दोस्तों हमारा इसी पर आधारित है। चाणक्य और चंद्रगुप्त की घटना प्राचीन काल के एक राजवंश से जुड़ी हुई है, जिसे इतिहास में हम नंद वंश के नाम से जानते हैं। कैसे एक नंद वंश के एक राजा की घमंड के अंदर सत्ता के दंभ में चूर होकर की गई एक अपमानजनक गलती से उसको अपनी राजसत्ता से और अपनी जान से दोनों से हाथ धोना पड़ा। तो आइए आज चर्चा करते हैं हम इसी नंद वंश की। मैं Saurabh Bharti digital tyari के इस चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, नंद वंश नाम से ही आपको स्पष्ट हो रहा होगा कि इस वंश के राजा अपने नाम के पीछे नंद शब्द का प्रयोग करते होंगे। तो कौन थे नंद? देखिए, नंद राजा के जो ओरिजिन है, यानी कि उनका जो वर्ण है, उससे संबंधित अलग-अलग जो इतिहासकार हैं, अलग-अलग जो शोधार्थी हैं, उन्होंने अपना अलग-अलग मत पेश किया है। किन्होंने पुराण को आधार बनाया, किन्होंने जैन ग्रंथ को आधार बनाया, किन्होंने बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय को आधार बनाया, किन्होंने यूनानी इतिहासकारों द्वारा लिखे गए जो उनके लिटरेचर थे उसको आधार बनाया। और सब में कुछ छोटी-छोटी डिफरेंसेस हैं, परंतु एक बात पे अधिकतर लोग एग्री करते हैं। वो बात यह है कि नंद वंश जो है ये उस समय के भारतीय इतिहास का एक द्विज वंश नहीं था। देखिए, द्विज जनरली कहा जाता है ब्राह्मण और क्षत्रियों को। भाई, प्राचीन काल से आपने देखा होगा कि भारतीय समाज वर्णों में बटा हुआ है। शुरुआत में वर्ण व्यवस्था कर्म आधारित थी, जो जैसा कर्म करेगा वो उसका वर्ण होगा। परंतु आगे चलकर ये वर्ण व्यवस्था जाति पर आधारित हो गई, यानी कि आप जिस वर्ण में पैदा हुए हैं आपको वही कर्म करना पड़ेगा। शुरुआत के अंदर आपका वर्ण आपका जन्म डिसाइड नहीं करता था, आपके कर्म डिसाइड करते थे। आप बड़े होके जिस प्रकार के कर्म करेंगे आप उसी वर्ण के कहलाएंगे। परंतु आगे चलकर क्या हुआ कि आप जिस जाति में पैदा हुए हैं, जिस वर्ण में पैदा हुए हैं, आपको जिंदगी भर वही कर्म भी करने होंगे। तो यहां पर जब बात आती है नंदों की, तो माना जाता है कि नंद वंश इतिहास का पहला शूद्र राजवंश था। नंदों को स्थापित करने वाला Mahapadma nanda जो है, ना तो वो क्षत्रिय वर्ण में पैदा हुआ था, ना ही वो ब्राह्मण वर्ण में पैदा हुआ था। इसी वजह से नंद वंश को इतिहास का पहला शूद्र वंश भी कहा जाता है। तो कौन था ये Mahapadma nanda जिसने एक इतने बड़े राजवंश की नींव रखी? इतिहास में इसका क्या योगदान है, हम इन सब की चर्चा करते हैं। प्राचीन काल का इतिहास आप पढ़ेंगे तो आपको तीन राजवंश मुख्य मुख्य तौर पर मिलेंगे। सबसे पहले आपको एक राजवंश मिलेगा जिसे हर्यक राजवंश क्या कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हर्यक राजवंश। ये मगध के अंदर सबसे पहला राजवंश था जिसने अपनी सत्ता को स्थापित किया था। बिंबिसार नामक एक राजा हुआ जिसने मगध को एक केंद्रीय शक्ति के रूप में स्थापित किया। दूसरा राजवंश जो आता है वो आता है शिशुनाग वंश या शैशुनाग वंश। क्या नाम है? शिशुनाग या शैशुनाग वंश। हर्यक वंश का अंत करके शिशुनाग वंश आता है। और तीसरा जो वंश आता है इसे इतिहास में हम नंद वंश कहते हैं। और मैं नंदों का टाइम पीरियड आपको बताऊं तो आप याद रखेंगे 344 ईसा पूर्व से 322 ईसा पूर्व तक इनका शासन हुआ है। लगभग लगभग आप देखें तो 22 साल नंदों ने शासन किया। और नंद वंश की संस्थापक जिसको हम कह रहे हैं वो था Mahapadma nanda. इसका नाम उग्रसेन भी मिलता है। क्या मिलता है? उग्रसेन। इसे सर्वशत्रांक भी कहा गया है। सर्वशत्रांक, समस्त क्षत्रियों का संहारक। अब ये सब क्या है, कैसे, क्या उपाधि मिली, तो थोड़ी सी कुछ कहानियां सुन लेते हैं। शैशुनाग वंश का जो अंतिम शासक हुआ उसका नाम था महापद्मिन। इस महापद्मिन का ही कहा जाता है। अब देखो यहां पे दो घटनाएं हैं, दोनों घटनाएं ध्यान से सुनो। पहली घटना जो है पुराणों के अंदर वो ये बताती है कि महापद्मिन का एक शूद्र महिला से एक पुत्र हुआ जिसे Mahapadma nanda कहा गया। शूद्र महिला से एक पुत्र हुआ जिसे Mahapadma nanda कहा गया। क्योंकि शूद्र इसलिए कहा गया क्योंकि ये महिला नाई जाति की थी, है ना, बाल काटने वाले, जिन्हें उस समय शूद्र माना जाता था। तो ऐसी स्थिति में इस लड़के ने, जो कि इलेजिटिमेट था, अवैध संतान था, इसने बड़े होके अपने पिता से बदला लिया, पिता की हत्या की और शासन पर अपना कब्जा कर लिया। पहली घटना। अब एक इसका दूसरा वर्जन भी है। दूसरा वर्जन यह है कि ये व्यक्ति Mahapadma nanda शैशुनाग वंश के राजाओं के दरबार में, इसके पिता भी और इससे पहले भी ये लोग दरबार में नाई का काम किया करते थे। आज भी आपको पता होगा कई जगह हम जाते हैं, बार्बर वगैरह है, पुराने समय में भी जो लोग गांव से संबंध रखते हैं, तो ये प्रथा चलती है कि वो एक ही नाई होता है और वो पूरे गांव का शौर करम या दाढ़ी बनाना, बाल काटना, वो सब करता है। तो इस तरह की चीजें पहले भी हुआ करती होंगी। Mahapadma nanda जो है, इसने महापद्मिन की जो रानी थी उसे प्रेम जाल में फंसाया, उसका विश्वास जीता और बाद में उसने राजा की हत्या कर ली, रानी से विवाह कर लिया और स्वयं गद्दी पर स्थापित हो गया। अब देखो भाई, दोनों में से जो भी बातें सही हैं हम उसमें नहीं पढ़ते। क्यों? क्योंकि देखिए इतिहास में क्या एकदम सच था क्या नहीं, और वो भी आज से लगभग ढाई हजार साल पहले, उस पर कोई दावा नहीं कर सकता है। उस समय के जो उपलब्ध ग्रंथ हैं उनमें क्या-क्या बातें निकल के सामने आती हैं, मैंने आपको दोनों सामने रख दी। पहली बात कि ये शिशुनाग वंश के ही अंतिम राजा की अवैध संतान था, और दूसरी बात कि इसने शिशुनाग वंश के राजा की हत्या कर कर सत्ता को अपने कब्जे में लिया था। अल्टीमेटली इस बात पे सभी लोग एग्री होते हैं कि इसने शिशुनाग वंश का अंत किया और अपनी सत्ता को स्थापित किया 344 ईसा पूर्व में। इस पर किसी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, तो हम भी यही मान लेते। 344 ईसा पूर्व में सत्ता का परिवर्तन हुआ और एक नया राजा mahapadma nanda के नाम से गद्दी पर बैठा। कई जगहों पर इसका नाम उग्रसेन भी मिला है। सर्वक्षत्रांक इसके साथ इसलिए जुड़ा क्योंकि इसने बड़े पैमाने पर आसपास के जो राज्य थे जिनमें क्षत्रिय राजवंशों का राज्य था उसे समाप्त किया। ये इतिहास का ऐसा पहला राजा हुआ जिसने केंद्रीय सत्ता की स्थापना की। इससे पहले जो शिशुनाग वंश और हर्यक वंश हुए थे, बिंबिसार, अजात शत्रु वगैरह, इन्होंने क्या किया था, बाकी राज्यों को अधीनता स्वीकार करा ली थी। बात समझ रहे? जैसे आपने देखा होगा अंग्रेजों के समय में हुआ, अंग्रेजों ने भारतीय रियासतों के साथ संधि कर ली। भारतीय राजा अपने राज्य में अपना शासन चलाते थे, पर दिल्ली दरबार होता था तो वो हाजिरी देने के लिए, सलामी देने के लिए पहुंच जाते थे। उन्होंने ब्रिटिश क्वीन की सत्ता स्वीकार कर ली, परंतु अपने राज्य के अंदर वो स्वतंत्र थे। समथिंग लाइक दैट आप समझ सकते हैं कि mahapadma nanda से पहले ऐसा ही होता था। जो दूसरे आसपास राज्य थे, चेदी, अंग, अश्मक वगैरह के जो राजवंश थे, उन्होंने मगध की सत्ता को स्वीकार कर लिया था, परंतु अपने अपने राज्य में वो स्वतंत्र सरकार चलाते थे। mahapadma nanda ने इस व्यवस्था को बदल दिया। उसने कहा मेरी और सिर्फ मेरी सत्ता रहेगी, तुम्हारी सत्ता नहीं रहेगी। इसने अपोज करने वाले जितने भी राजा थे, क्षत्रिय थे, उनका संहार किया और अपने द्वारा नियुक्त किए हुए प्रशासकों को उन्होंने इन राज्यों के अंदर राज्य करने के लिए भेजा, जो सिर्फ और सिर्फ किसको, मगध को यानी कि इस mahapadma nanda को एड्रेस करते थे। अपनी सारी जो जानकारी है, कानून है, वो सब mahapadma nanda से ही मानते थे। तो आप कह सकते हैं इतिहास का ऐसा पहला राजा हुआ जिसने क्या किया, सत्ता का केंद्रीकरण किया।
साथ ही साथ इतने सारे राज्य जब इसके अंडर में आ गए, रेवेन्यू खूब बढ़ा, राजस्व खूब आया। ऐसी स्थिति ने इसमें, इसने इस राजस्व का प्रयोग अपनी सेना की मजबूतीकरण में किया। बताया जाता है कि इसकी सेना के अंदर लगभग दो लाख सैनिक, दो हजार, बीस हजार से ऊपर घुड़सवार और रथों, मतलब चतुरंगिनी सेना जिसको आप कहते हैं, जिसमें हाथी, घोड़े, रथ और पैदल सेना चारों होते हैं, उसको इसने स्टैब्लिश किया। आप समझ सकते हैं कि पूरे विश्व को हिला देने वाला सिकंदर महान झेलम नदी के तट से इसलिए लौट गया क्योंकि उसकी सेना ने आगे बढ़ने से मना कर दिया। उन्हें मालूम था कि गंगा नदी के उस पार नंदों का शासन है और मगध की सेना को उस समय चुनौती देना अपनी मृत्यु को चुनौती देना था। आगे बताऊंगा मैं किस प्रकार से सिकंदर को यहां से भागना पड़ा। तो नो डाउट नंदों का संस्थापक क्षत्रिय वर्ण का ना होने पर भी एक क्षत्रिय मानसिकता वाला और अपने कर्मों से एक क्षत्रिय राजा था, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। अगर आप वैदिक व्यवस्था में मानते हैं, अगर आप वेदों को मानते हैं, तो ऋग्वेद इस बात की अनुशंसा करता है कि आपके कर्म आपका वर्ण डिसाइड करेंगे, आपकी जाति आपका वर्ण डिसाइड नहीं करेगी। आप कर्म क्या करते हैं, आपके कर्मों के अनुसार आपकी जाति का निर्धारण किया जाएगा। आगे चलकर देखिए स्थितियां बदल गई, जाति मनुष्य के साथ उसके जन्म के साथ ही जुड़ गई, वो सब बातें अलग हैं, उनकी कभी हम चर्चा करेंगे। परंतु फिलहाल आप ये समझें कि एक शूद्र वर्ण में उत्पन्न हुआ व्यक्ति भारत का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति बन जाता है। नंद वंश में माना जाता है कि नौ राजा हुए। इसमें हालांकि इनका आप टाइम पीरियड देखें तो मात्र 22 साल ही रहा है, कहीं कहीं पे 28 साल भी बताया है, पुराणों के अंदर इनको 88 साल भी बताया है, वायु पुराण के अंदर इसको 48 साल भी बताया है। पर अधिकतर इतिहासकार जो एग्री होते हैं जिस टाइम पीरियड के लिए, वो टाइम पीरियड ये है 344 ईसा पूर्व से 322 ईसा पूर्व। इसमें एक लंबा कार्यकाल तो mahapadma nanda का खुद का रहता है। इसके कहा जाता है नौ बेटे थे जिन्हें नवनंद कहा जाता था। क्या कहा जाता था? नवनंद। अब यहां पे एक बात आती है कि शायद इसने अपने बेटों को अलग-अलग राज्य का प्रशासक बना दिया था या उनको अलग-अलग छोटा-छोटा प्रांत राज्य करने के लिए दे दिया, दे दिया था, इसलिए इन्हें नवनंद या नंदों के नौ राजा के नाम से जाना जाता था। इसमें से देखिए dhananand जो नाम था, कहीं पे dhananand है, कहीं पे घनानंद है, कुछ भी कहो आप, घनानंद या dhananand, ये mahapadma nanda के बाद जो है, mahapadma nanda के बाद पाटलिपुत्र का शासक बना। देखिए mahapadma nanda जो है वो बहुत ही कठिन संघर्ष से गुजरा था। उसने एक बहुत छोटे लेवल से शुरू करके इतने ऊंचे पद तक पहुंचने का जो ये सफर है इसको तय किया था, परंतु इसके बच्चों ने थोड़ी किया होगा।
हो सकता है कि उन्होंने थोड़ी बहुत हार्डशिप देखी हो, परंतु वो तो राजकुमार थे। और देखिए, जब कभी भी कठिन समय बीत जाता है, बहुत ज्यादा आपको जिसको कहें कि सुख सुविधाएं मिलने लग जाती हैं, तो मनुष्य कहीं ना कहीं उन सुख सुविधाओं में इतना रम जाता है कि वो दुख और हम्बलनेस जिसको आप बोलते हैं वो सब भूल जाता है। यही गलती हुई किसके साथ? dhananand के साथ। तो dhananand ने हमेशा सत्ता के नशे में चूर रहा करता था, उसे हमेशा बहुत घमंड था अपने साम्राज्य पर। ये नंदों का साम्राज्य है। आप देखें तो भारत के एक बहुत बड़े क्षेत्र पर वो शासन कर रहे हैं। आप देखें तो पूर्व में ब्रह्मपुत्र नदी से लेकर पश्चिम में गंगा नदी तक इनका साम्राज्य है। गंगा नदी के जो उपजाऊ मैदान हैं उनके ये शासक हैं। इतना बड़ा साम्राज्य अगर किसी अयोग्य व्यक्ति, घमंडी व्यक्ति के हाथ में हो तो शायद वो सत्ता के नशे से कभी बाहर नहीं निकल सकेगा। यही गलती हुई dhananand के साथ। dhananand अपने से बड़े गुरुजन, विद्वान, इन लोगों को संरक्षण देने में नहीं समझता था। उसे हमेशा लगता था कि ये हमारे दरबार के अंदर जो विद्वान आते हैं, जो ब्राह्मण वर्ग के लोग हैं, ये हमेशा हमें लूटने के लिए आते हैं, ये हमें ज्ञान विज्ञान से संबंधित कुछ बातें बताते हैं, बदले में एक क्षत्रिय राजा का कर्तव्य है कि इन्हें कुछ दान दक्षिणा दी जाए और ये दान दक्षिणा लेके निकल जाए। कुछ कुछ ऐसे लोग हैं जो सिर्फ दान दक्षिणा के चक्कर में झूठी प्रशंसाएं भी करते हैं। तो dhananand इनसे बहुत चिढ़ता था। हालांकि यहां पे एक बात मैं ऐड कर दूं, mahapadma nanda dhananand से पहले ऐसा नहीं था। mahapadma nanda विद्वानों का बहुत ही आदर करता था। इसका एक बहुत बड़ा उदाहरण है, आपने पाणिनि का नाम सुना होगा। पाणिनि, पाणिनि का नाम सुना होगा आपने। पाणिनि की किताब है अष्टाध्यायी। कौन सी है? अष्टाध्यायी। अष्टाध्यायी व्याकरण के ऊपर किताब है और ये हमारी जो प्राचीन संस्कृत और हिंदी भाषा है, देवनागरी है, इनका बेस है। बात समझ रहे? इनका बेस है अष्टाध्यायी। इसमें व्याकरण के नियम लिखे हुए हैं। और पाणिनि जो स्वयं एक ब्राह्मण थे, इनकी mahapadma nanda से बहुत अच्छी दोस्ती थी और mahapadma nanda के दरबार में एक ऊंचा स्थान रखते थे। तो आप ये नहीं कह सकते कि नंद पूरी तरह से ब्राह्मण विरोधी या विद्वानों के पक्ष में नहीं थे। ये सिर्फ dhananand जो है ये सत्ता के नशे में थोड़ा पगला हो गया था, ये बात तो सही है।
dhananand ने भी अपमान किया एक महापंडित चाणक्य का। चाणक्य जिन्हें इतिहास में विष्णुगुप्त भी कहा जाता है। जब dhananand भारत पर शासन कर रहे थे, चाणक्य उस समय भारत के पश्चिमी सीमा पर स्थित एक गुरुकुल में, या आज के टर्म्स में कहूं तो एक यूनिवर्सिटी में अध्ययन और अध्यापन दोनों करते थे। अगर आप इस नक्शे को ध्यान से देखें तो वर्तमान पाकिस्तान में अब यह जगह है तक्षशिला। कौन सी? तक्षशिला। पाकिस्तान में अभी एक जगह है पेशावर। कौन सी? पेशावर। पेशावर के पास में आज भी तक्षशिला के अवशेष पड़े हैं। यह भारत की सबसे पश्चिमी सीमा मानी जाती थी। जब हिंदुकुश पर्वत आ जाता था तो मानते थे कि यह भारत की सीमा है, इसके आगे दूसरा देश शुरू हो जाता है। बात समझ रहे? इसके अंदर अंदर हिंदुकुश पर्वत, हिमालय पर्वत के नीचे जो पूरी भूमि है वो भारतवर्ष की भूमि। चाणक्य बहुत प्रसिद्ध थे अपने इस क्षेत्र में। चाणक्य की राजनीति, कूटनीति और अर्थनीति को सीखकर इनके कई सारे शिष्य जो हैं वो विभिन्न राज्यों के अंदर मंत्री, महामंत्री, सलाहकार ऐसे ऐसे पदों पर सुशोभित। अब क्योंकि ये एक शिक्षा का केंद्र था, यहां पर कई जगहों से विश्व के कई अन्य सभ्यताओं के लड़के यहां पढ़ने के लिए आते थे और जब ये लड़के यहां आते थे तो वो विश्व के दूसरे देशों की जानकारियां भी यहां पर लेके आते। इन जगहों से कई बार व्यापारी भी गुजरते थे और ये व्यापारी भी दूसरे देशों की जो घटनाएं हैं, दूसरे देशों में होने वाले जो कई बड़े घटनाक्रम हैं, उनकी सूचनाएं लेकर आते थे। चाणक्य को सूचनाओं को बड़ा क्रेज था। आगे चलकर जब चाणक्य चंद्रगुप्त को राजा बनाते हैं तो चंद्रगुप्त के राज्य में वो सबसे पहले एक स्पाई नेटवर्क, गुप्तचर का संगठन, जिसको पूरे राज्यों में फैला देते हैं। ये गुप्तचरी की व्यवस्था चाणक्य के समय से शुरू हुई मानी जाती है। चाणक्य को यह पता चला कि पश्चिम से एक यवन आक्रांता, यवन यूनानी लोगों को कहा जाता था, वो लगातार भारत की तरफ आगे बढ़ रहा है। वो विश्व विजेता बनने का सपना देख रहा है और उसे विश्व विजेता के सपने में एक ही देश जो है वो जीतने से बच गया है, वो भारत की भूमि है। इसका नाम था सिकंदर, अलेक्जेंडर द ग्रेट। एक ये नक्शा है, अगर आप देखें तो ये नक्शा बताता है कि सिकंदर ने कितने बड़े साम्राज्य को जीता था। सिकंदर का मूल राज्य जो था वो था मकदूनिया या मैसेडोनिया, वर्तमान जो ग्रीस है, यूनान देश जो है वहां पर पड़ता है। प्रायद्वीप है यूनान, एक तीन तरफ से घिरा हुआ है पानी से। यहीं पर सिकंदर का जन्म हुआ, अपने पिता फिलिप की मृत्यु के बाद ये शासक बना। सिकंदर के गुरु का नाम था अरस्तु। कई बार आपने अरस्तु नाम पढ़ा होगा। ये सिकंदर के गुरु थे जिन्होंने सिकंदर को राजनीति, युद्ध नीति, भूगोल, इतिहास इनके बारे में जानकारी दी थी। और बचपन से ही सिकंदर जो है ये विश्व विजेता बनने का सपना देखता था। और अरस्तु ने उन्हें बताया था कि तुम पूर्व की तरफ आगे बढ़ो, भारत देश आएगा, भारत देश को यदि तुमने जीत लिया तो तुम विश्व विजेता कहलाओगे। सिकंदर को भारत पहुंचने के लिए सबसे पहले हराना था पर्शिया को, फारस। फारस बहुत बड़ा साम्राज्य था, शक्ति, धन, इनके मुकाबले में सिकंदर कहीं ठहरता ही नहीं था। परंतु सिकंदर के पास जोश था, सिकंदर के पास अच्छी खासी सेना और सैन्य टुकड़ियों को किस प्रकार से युद्ध में इस्तेमाल किया जाए इसकी जानकारी थी, और सिकंदर नए तरीके ट्राई करने से पीछे नहीं हटता था। यही सिकंदर की सफलता का राज था। सिकंदर ने पर्शिया का साम्राज्य जीता, आगे चलकर और भी छोटे-छोटे मध्य एशिया के कई साम्राज्य आए, उनको जीता। सिकंदर ने मिस्र को भी जीत लिया था, इजिप्ट को, और अब उसकी नजर थी भारत पर। सिकंदर भारत पर आक्रमण करेगा इसकी सूचना देने के लिए चाणक्य स्वयं dhananand के दरबार में गए, क्योंकि चाणक्य को इस बात की भी खबर थी कि dhananand अपने राजधर्म को लेकर ज्यादा गंभीर नहीं है, उसे गंभीरता का एहसास करवाना होगा। चाणक्य इसी उद्देश्य से तक्षशिला से पाटलिपुत्र पहुंचे, dhananand की राजधानी, और वहां पे एक बड़ी अजीब सी घटना हुई। dhananand जिसे ब्राह्मणों का सम्मान करना चाहिए था, इनकी जो भी सलाह थी एटलीस्ट उसे सुनना तो चाहिए था। अब वो डिसीजन क्या भी लेता वो उसका अपना पॉइंट ऑफ व्यू था। पर जब चाणक्य dhananand के दरबार में पहुंचे और dhananand ने उनसे भी वही अपेक्षा की कि तुम यहां आए हो, जल्दी से अपना ज्ञान दे दो, अपने यहां से सोने के सिक्के इकट्ठे करो जो दान के रूप में तुम्हें मिलते हैं, और यहां से निकल जाओ। मुझे आदेश देने की, सलाह देने की जरूरत नहीं कि मुझे क्या करना चाहिए। तुम साधारण ब्राह्मण हो तो अपनी हद में रहो। हीटेड आर्ग्यूमेंट हो गया बहुत ज्यादा चाणक्य और dhananand के बीच में। चाणक्य ने भी कह दिया कि मैं तुम्हारे पैसों का भूखा नहीं हूं, भारत एक जीता जागता राष्ट्र पुरुष है, वो तुम्हारी बपौती नहीं है। इस राज्य के जितने मालिक तुम हो उतने हम भी हैं, इसीलिए आगाह कर रहा हूं, अभी भी अपनी सेनाओं को पश्चिम की सीमाओं पर भेजो। अगर सिकंदर आ गया अंदर तो पूरे राष्ट्र पर संकट खड़ा हो जाएगा।
ऐसी स्थिति में dhananand बहुत गुस्से में भर गया। कहा जाता है उसने अपने सैनिकों को आदेश दिया कि इस ब्राह्मणों को घसीटते हुए बाहर निकाल दो। इस धक्का मुक्की के अंदर जब चाणक्य को निकाला जा रहा था तो चाणक्य पहले ब्राह्मण चोटी रखते थे, लंबी चोटी थी, आज भी रखते हैं। वो शिखा या चोटी खुल गई, जो कि एक अपमानजनक बात। चाणक्य वहां से अपमानित होकर तो निकले, परंतु उन्होंने मन ही मन निश्चय कर लिया कि dhananand जब तक अपने रक्त से मैं इस शिखा को धो नहीं लेता, तुम्हारे रक्त से, अपने रक्त से नहीं, तुम्हारे रक्त से मैं अपनी इस शिखा को धो नहीं लेता, तब तक मैं शिखा खुली रखूंगा, मैं ये चोटी नहीं बांधूंगा। और चाणक्य निकल पड़े इस अपमान को अपने मन में दबाए हुए। अपमान इतना भयंकर था कि चाणक्य के मन में सुबह और शाम यही ख्याल आता था कि dhananand को कैसे इस सत्ता से पदच्युत किया जाए। अब चाणक्य देखिए खुद एक ब्राह्मण थे। ब्राह्मण का कर्म है ज्ञान का अर्जन करना और उस ज्ञान को फैलाना। उस ज्ञान से जितने लोगों का भला हो सके उसको उतने लोगों तक पहुंचाने का कर्म एक ब्राह्मण का था। वो जाति और कर्म दोनों से ही एक पक्के ब्राह्मण। इसका मतलब एक और भी है। देखिए, कई बार आपने देखा होगा कि कोई भी व्यक्ति जब बहुत फेमस हो जाता है तो वो कहीं ना कहीं उसके लिए अपने गुरु को जरूर क्रेडिट देता है। जैसे मैं सचिन तेंदुलकर का बहुत बार एग्जाम्पल देता हूं। इतना महान बल्लेबाज है, पर कभी भी वो अपने गुरु रमाकांत अचरेकर को मेंशन करना नहीं भूलता है। बात समझ रहे? वो बहुत बार मेंशन करते हैं कि मैं आज जो कुछ भी हूं मेरे इन गुरु की वजह से। तो कई लोग मजाक उड़ाते हैं, कई लोगों के मुंह से मैंने सुना है कि अच्छा रमाकांत जी इतने फेमस थे तो वो सचिन तेंदुलकर क्यों नहीं बन गए। देखिए, हर व्यक्ति का भाग्य कुछ अलग है, हर व्यक्ति के भाग्य में कुछ अलग लिखा है, वो अलग तरह से डील करता है। परिस्थितियां, समय, काल, ये भी कुछ बातें होती हैं। परंतु एक गुरु का योगदान आप कभी भी नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। एक गुरु कभी नो नहीं कर पाया, वो अपने शिष्य में वो देखता है, वो उसे गाइड करता है, तपाता है और उसे उस पद तक लेके जाता है, उस मंजिल तक लेके जाता है। यही बात चाणक्य के साथ भी थी। चाणक्य को एक ऐसा शिष्य चाहिए था जिसे वो dhananand के खिलाफ खड़ा कर सके। यहां पे एक घटना है। चाणक्य एक बार कहीं से गुजर रहे थे तो कुछ बच्चे आपस में एक खेल खेल रहे थे, जिसके अंतर्गत एक बच्चा राजा बना हुआ था, कुछ बच्चे सैनिक बने हुए थे, कुछ बच्चे प्रजा बने हुए थे और कुछ बच्चे एक, एक जना था जो चोर बना हुआ था। तो सैनिक उसको चोर को पकड़ के लेके आते हैं, राजा के सामने प्रस्तुत करते हैं कि साहब इसने चोरी करी, आप बताइए इसको क्या सजा दी जाए। और एक राजा की तरह वो लड़का जो है वो जवाब देता है। चाणक्य बड़े प्रभावित होते हैं कि यार ये लड़का कौन है।
ये लड़का एकदम नीति और न्याय से संबंधित कठोर फैसले लेने से भी नहीं चूक रहा है, ये है कौन? चाणक्य उससे नाम वगैरह पूछते हैं। नाम वो अपना चंद्रगुप्त बताता है, मां का नाम मुरा बताता है, पिता के बारे में उसे भी कोई जानकारी नहीं होती है। वो बताता है कि मैं अपने मामा के साथ रहता हूं, मैं और मेरी माता। चाणक्य बात करते हैं उसके माता से, उसकी मामा से, और चाहते हैं कि इस बच्चे को मेरे साथ भेज दो। मामा को चाणक्य इस लड़के का मूल्य चुकाते हैं और बच्चे को अपने साथ ले जाते हैं। अब देखो, चंद्रगुप्त भी इतिहास में इतना पुराना हो गया है, मतलब इतने पुराने ये चंद्रगुप्त व्यक्ति हैं कि इनके बारे में भी जानकारियां टूटी फूटी या बिखरी हुई हैं। कहीं पर चंद्रगुप्त को शूद्र बताया गया है, कहीं पर चंद्रगुप्त को एक क्षत्रिय राजवंश से संबंधित बताया गया है, कहीं पर इन्हें बताया गया है कि इनकी जो माँ थी मुरा, वो dhananand की ही एक उपपत्नी हुआ करती थी और dhananand से जब ये पुत्र हुआ इन्हें तो ये राजमहल छोड़ के आ गई थी। तो कई सारी घटनाएं हैं। फिलहाल हम इस बात पे कॉन्सेंट्रेट करते हैं कि चाणक्य और चंद्रगुप्त की मुलाकात हुई। चाणक्य ने एक मूल्य चुकाकर चंद्रगुप्त को खरीद लिया। तो इसीलिए कई किताबों में लिखा होता है कि चाणक्य ने चंद्रगुप्त को गुलामों के बाजार से खरीदा। ऐसा नहीं है, ये इस तरह की घटना हुई थी। तो चाणक्य और चंद्रगुप्त अब साथी हो गए। चंद्रगुप्त को चाणक्य ने शिक्षा, दीक्षा, शस्त्र, शास्त्र सभी दिए। चाणक्य ने इसे कूटनीति, राजनीति, युद्ध नीति, इन सभी में शिक्षित किया। साथ ही साथ चाणक्य ने इस बात की भी व्यवस्था करी कि शस्त्रों के साथ भी चंद्रगुप्त मजबूत बने। चंद्रगुप्त ने भी पूरे मन से, दिल से चाणक्य को अपना गुरु स्वीकार किया था और अब वो भी चाणक्य के साथ चाणक्य की जो प्रतिज्ञा थी उस मिशन के अंदर वो पूरी तरह से लग गए थे। दोनों ही अगर आप देखें, चाणक्य और चंद्रगुप्त तो एक व्यक्ति है, ना सेना है ना संसाधन है, तो इतना बड़ा साम्राज्य गिराएंगे कैसे? यहां पर एक बात आती है, चाणक्य का सम्मान बहुत, जो ब्राह्मण वर्ग के लोग थे उनमें बहुत सम्मान था। साथ ही साथ कई सारे और भी इनके शिष्य, जैसा कि मैंने पहले बताया, विभिन्न जगहों पर मंत्री वगैरह बड़े-बड़े पदों पर थे। चाणक्य ने इस समय इन सभी की मदद ली, फंड रेजिंग, पैसा जुटाया। देखो, बिना पैसे के एक बड़ी सेना, हथियार ये नहीं रखे जा सकते। तो ये घटना यहां पर होती है कि चाणक्य जो है वो फंड जनरेट करते हैं। एक बात और है, dhananand से ब्राह्मण वर्ग और क्षत्रिय वर्ग दोनों ही बहुत परेशान थे, क्योंकि इतिहास में ये <clears throat> ऐसा हुआ नहीं था कि एक क्षत्रिय राजा बना हुआ है। क्षत्रियों को भी परेशानी, क्योंकि dhananand के पिता ने बहुत सारे क्षत्रिय राजवंशों को या तो अंत कर दिया था या सत्ता से हटा दिया था।
dhananand ब्राह्मणों की लगातार बेइज्जती करता था। वो तो ठीक है कि चाणक्य जैसा व्यक्ति था जिसने इस घटना को दिल पे ले लिया। कई लोग ऐसे भी थे जो अपमानित भी होते थे, परंतु आजीविका के डर से या किसी मृत्यु के भय से या सजा के भय से चुप रहते थे, पर वो भी dhananand को राजा के रूप में तो नहीं देखना चाहते थे, तो उन्होंने भी चंद्रगुप्त को फाइनेंस किया। चंद्रगुप्त अब एक बड़ी सेना उसने धीरे धीरे बनानी शुरू करी। सबसे पहले dhananand के पश्चिमी भाग, ये वर्तमान में पंजाब वगैरह वाला जो इलाका है, यहां पर इसने आक्रमण किए। ये इलाके जो हैं उस समय कमजोर हो रखे थे क्योंकि सिकंदर यहां पे आक्रमण करके गया ही था। सिकंदर के आक्रमण करने के बाद चंद्रगुप्त ने इन प्रदेशों को वापस जीत लिया, क्योंकि सिकंदर ने यहाँ पे बहुत नुकसान किया था, कई सारे राजाओं को शिकस्त दी थी, जैसे कि आम्भी को उसने आम्भी से तो संधि कर ली थी, है ना। इसके अलावा आगे चल के वो पुरु और कनिष्क पुरु या पोरस जिसको आप कहते हैं, उनको इसने युद्धों में हराया था, है ना। तो यहाँ अफरा तफरी थी, इसका फायदा चंद्रगुप्त ने उठाया और यहां से चंद्रगुप्त को काफी सारा धन और सेना भी मिली। इसके बाद चंद्रगुप्त ने मगध की एक पुरानी राजधानी थी राजगृह, वहां पर आक्रमण किया। राजगृह में तो बताते हैं कि चंद्रगुप्त का स्वागत हुआ बाकायदा, वो भी दुखी थे dhananand से, और अंततः चंद्रगुप्त ने आक्रमण किया पाटलिपुत्र पर। पाटलिपुत्र में ज्यादा बड़ा नहीं पर एक संघर्ष में इसने dhananand को पकड़ लिया, dhananand की हत्या करी और उसका सर काटकर चाणक्य को भेंट किया। चाणक्य ने अपनी प्रतिज्ञा पूरी की। चंद्रगुप्त के सॉरी इसके dhananand के रक्त से अपनी शिखा धोई और उसके बाद भारत के भविष्य के लिए चंद्रगुप्त जैसा जो व्यक्ति उन्होंने एक तैयार किया था उसे भारत का सम्राट बनाया, स्वयं उसके प्रधानमंत्री बने और नंद वंश का इस प्रकार से खात्मा हो जाता। नंद की हत्या के बाद, dhananand की हत्या के बाद ही चंद्रगुप्त का राज्याभिषेक चाणक्य स्वयं करते हैं, चंद्रगुप्त के स्वयं प्रधानमंत्री बनते हैं। चाणक्य की किताब अर्थशास्त्र आज भी बहुत प्रासंगिक है। सत्ता किस प्रकार से चलानी चाहिए, राज्य किस किस प्रकार के कर लगाएगा और कितने लगाएगा, गुप्तचर प्रणाली का क्या योगदान है, है ना, ऐसी बहुत सारी बातें आज भी हमें अर्थशास्त्र बतलाता है। तो दोस्तों ये थी कहानी नंद वंश की। आगे मैं आपको और भी ऐसी ऐसी जानकारियां देता रहूंगा। अगर ऐसी और आप कहानियां सुनना चाहते हैं, मज़े मज़े में history पढ़ना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप digital tyari के Telegram पर, Telegram चैनल पर जाइए और वहाँ से डाउनलोड करिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा आपके कमेंट में ज़रूर जानना चाहूँगा, तो ज़रूर करिए। वीडियो को शेयर भी करिए ताकि एक सिंपल फॉर्म में लोगों के पास ये जानकारी पहुँच सके। उपयोगी जानकारी है और सब लोगों को भी इसका लाभ होना चाहिए।
फिलहाल मैं आपसे इजाजत चाहूंगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
Please like, share, subscribe, digital tyari.